हाय एवरीवन, मैं हूँ मधु, एक past life therapist, reiki grand master, tarot card reader. ऐसी किसी भी सर्विस को अवेल करने के लिए आप हमारी वेबसाइट पे कनेक्ट कर सकते हैं या दिए गए whatsapp नंबर पर भी कनेक्ट कर सकते हैं। मुझसे जुड़े रहने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए हमारे Telegram ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आप भी स्पिरिचुअल कोर्सेज सीखना चाहते हैं तो भी मेरे वेबसाइट courses.healingbliss.in पर लॉगिन करके कोर्सेज खरीद सकते हैं और उसे सीख सकते हैं। तो चलिए अब आते हैं पते की बात पर, जो है दुर्गा चालीसा के बारे में। तो अनुभव रहा मेरा, काफ़ी टाइम से मैं पढ़ रही हूँ, थोड़ा मैंने इसको इसलिए और भी रिसर्च करने की कोशिश करी एंड बहुत अमेजिंग रिजल्ट्स हैं दुर्गा चालीसा जो लोग डेली पढ़ते हैं उनके लिए। देखो चालीसा क्या होता है? चालीसा होता है स्तुति। हम किसी भी देवी या देवता की चालीसा पढ़कर उनकी तारीफ़ कर रहे होते हैं। तो दुर्गा चालीसा में जब हम उसे पढ़ रहे होते हैं या कोई भी चालीसा पढ़ रहे होते हैं, तो मैंने आपको हमेशा कहा है कि जब हम किसी भी भगवान की पूजा करते हैं, आराधना करते हैं, तो हमें उनके अंश मिलते हैं, राइट। तो चालीसा की खास बात क्या है कि हम जब भगवान की स्तुति करते हैं, उनकी तारीफ़ करते हैं, भगवान खुश होकर अपने और अंश हमें देते हैं। तो उससे क्या होता है कि वो देवी देवता हमारे पास ज़्यादा शक्तिशाली होते हैं, ज़्यादा पावरफुल रूप में आ पाते हैं। और दूसरी बात जो दुर्गा चालीसा की सबसे खास बात है, एक तो लगातार पढ़ते पढ़ते माँ दुर्गा की कृपा बढ़ती है। माँ दुर्गा, माँ काली बहुत ही प्रोटेक्टिव गॉड है, राइट। वो आपका प्रोटेक्शन शील्ड बहुत ही तगड़ा वाला क्रिएट करने लगती हैं। उससे भी बड़ी बात जो मैंने देखी, दुर्गा चालीसा पढ़ने से वीनस प्लैनेट स्ट्रांग होता है। आपका शुक्र ग्रह, लग्जरी का ग्रह, पैसों का ग्रह, आपकी वो साफ़ सफाई, सुंदरता की कामना, इन चीज़ों का जो ग्रह है शुक्र, वो भी स्ट्रांग होता है। दुर्गा चालीसा में इतनी पावर है। तो अगर आप भी इन चीज़ों को चाहते हैं बैलेंस करना, शुक्र ग्रह को बैलेंस करना, तो आपको every single day Durga Chalisa रोज़ पढ़ने की आदत बनानी चाहिए। एटलीस्ट तो एक बार आपको करना ही चाहिए। दो बार कर सको तो बहुत अच्छा है, वरना एक ही बार करो, सुबह करो चाहे शाम करो, बट उसको रूटीन में आप ले आए। अगर आपकी कोई विश है जो आप चाहते हैं मैनिफेस्ट करना, वो भी आप चालीसा से कर सकते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से जैसे हम हनुमान चालीसा से करते हैं, या फिर मैंने आपको काली चालीसा के बारे में भी बताया था। यहाँ भी आपको विश ले लेनी है, संकल्प ले लेना है कि मैं इतने दिनों तक इतना चालीसा का पाठ करूँगी, मेरी विश फुलफ़िल कर देना माँ। और उसके बाद आप अपने विश फुलफिलमेंट के लिए भी माँ दुर्गा के चालीसा को आप इस्तेमाल में ला सकते हो। माँ दुर्गा के कई ऐसे स्तोत्र हैं, ऐसी स्तुतियाँ हैं, लाइक एक तो एक सिद्ध कुंजी का स्तोत्र है जिसको मैं बचपन से पढ़ते आई हूँ, बहुत पावरफुल स्तोत्र है। इससे भी इतना ये पावरफुल है, यानी ये पूरी सप्तशती का फल आपको बस एक स्तोत्र दे सकता है। आप इससे भी manifestations अपने कर सकते हो, बिल्कुल ऐसे ही संकल्प लगा के कि मेरी ये विश है, मुझे मैं इतने दुर्गा मतलब कवच का, सॉरी क्या मैंने बताया आपको, सिद्ध कुंजिका स्तोत्र का इतना पाठ मैं करूँगी डेली, माँ मेरी ये विश पूरी कर दीजिए। अगर आपका प्रारब्ध बहुत ज़्यादा नहीं है तो एक ही बार में आपका काम हो जाएगा। अगर नहीं होता है, दुर्गा चालीसा हो, सिद्ध कुंजिका स्तोत्र हो, कोई भी हो, अगर आपका प्रारब्ध बहुत ज़्यादा है तो माँ को भी तो समय चाहिए उसको बैलेंस करने में, तो समय दें, धैर्य रखें। किसी का तो पढ़ते पढ़ते ही हो जाता है क्योंकि ब्लॉकेजेस हैं जो रिलीज़ हो सकते हैं, माँ रिलीज़ कर देती हैं। जब बात प्रारब्ध कर्म की होती है ना, तो उस कर्म से सिर्फ हम नहीं जुड़े होते हैं, हमारे साथ और भी आत्माएं जुड़ी होती हैं। सबको बैलेंस करके चलना होता है, तो कभी कभी समय बहुत लग जाता है। वो धैर्य आप में होना चाहिए कि मैंने कहा है माँ को, मेरी माँ ज़रूर मुझे देंगी। समय बीत जाए, मान लो 3 महीने 4 महीने हो गए, नहीं हो पाया, कोई बात नहीं, अब फिर से एक बार संकल्प ले लो। ये बोल के कि माँ पता नहीं आप शायद भूल गई कहीं हो, इतने सारे भक्त हैं आपके, मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि मेरी ये मनोकामना है, प्लीज़ इसे पूरी कर दीजिए। और आप फिर से अपनी विश में लग जाइए और फिर से वैसे संकल्प लेकर आप तब तक एकदम इतने दृढ़ विश्वास से करो कि माता को भी लगे कि अरे ये बच्चा मेरे लिए वेट कर रहा है कि ओके मैं इसको देने वाली हूँ, ये विश मैं इसकी पूरी करने वाली हूँ। तो आप उनको इस तरीके से माँ को माँ जैसा ही मान कर चलें। यकीन मानिए, एक माँ अपने बच्चे को दुखी नहीं देख सकती है, हमारी माता रानी भी नहीं देख सकती है। लेकिन आपकी अगर नज़र लालच की है कि हाँ इनकी पूजा करूँगी तो मेरा काम हो जाएगा, चलो इसीलिए इनकी पूजा करती हूँ, भाव ज़्यादा ज़रूरी होता है। वो भगवान है, आप लालच से उनकी पूजा कर रहे हो या भाव से कर रहे हो, ये उतना वो भी समझ जाती हैं, ठीक है। तो उतना आप में लालच वाली फ्रीक्वेंसी में मत रहना, विश्वास वाली फ्रीक्वेंसी में रहना। जब विश्वास होता है ना, तो मनोकामना पूरी नहीं भी होती है तो भी विश्वास नहीं हिलता है। यही विश्वास आप में होना चाहिए। तो अगर आप पहले से माँ भगवती के भक्त हैं तो जाहिर सी बात है वो आपके साथ जुड़ी हुई ही होंगी। और अगर आप चालीसा भी नहीं पढ़ते हो डेली तो पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए और अब माँ को पहले अपनी विश बता दिया कीजिए, then Chalisa पढ़ा कीजिए। आपको धीरे धीरे आपको अपनी लाइफ में फ़र्क दिखने लगेगा। मैंने Telegram ग्रुप में भी रिसेंटली दुर्गा कवच के बारे में भी बताया था। आप दुर्गा कवच का भी नियमित रोज़ का रोज़ डेली कम से कम तो एक बार, हो सके तो 2 बार पाठ करना चाहिए। पाठ करते करते इतनी ऊर्जा बनने लगती है कि हर तरह की नेगेटिव एनर्जी से आपकी रक्षा होने लगती है। हर तरह की, इवन प्लैनेट्स की भी नेगेटिव एनर्जी से आपकी रक्षा होने लगती है। अगर आप लोगों ने कभी दुर्गा कवच को नहीं पढ़ा है तो दुर्गा सप्तशती में ये कवच है, शायद 22 या 23 पेज नंबर पे।
22 या 23 से जो मतलब सॉरी उससे पहले से स्टार्ट हो जाता है, जो स्टार्टिंग मतलब है स्तुति के साथ, महात्म्य के साथ पहले से स्टार्ट होता है, जहाँ से मैं पढ़ती हूँ 22 या 23 नंबर पेज है जहाँ से मेन कवच है, मैं उतना ही डेली पढ़ती हूँ। उस कवच का भी बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ है। मैं कभी अलग से कवच के बारे में आप लोगों से बात करूँगी, अभी तो समय ही नहीं मिल पा रहा है। बट मैं चाहती हूँ कि इस नवरात्र के दौरान आप लोग अपने किसी एक संकल्प को लेकर जो अलग से अगर आप चाहते हो तो दशमी के दिन, दशहरा का जो दिन होता है, जब सारे हर तरह से उसको शुभ माना जाता है, अगर आप किसी अलग संकल्प से अभी नवरात्र कर रहे हो तब तो अलग बात है, आप उसको कंप्लीट करो, उसके बाद दशहरा से नया संकल्प आप दुर्गा चालीसा से स्टार्ट कर लेना। अगर नहीं अभी तक कुछ करा है तो नवरात्र इतना शुभ समय है कि आप संकल्प ले लीजिए। आज सप्तमी है, आज अष्टमी या नवमी किसी भी दिन के लिए संकल्प अपनी एक विश का ले लीजिए। मान लीजिए एक ही बार में कि आज मैं आपकी दुर्गा चालीसा का इतना पाठ करूँगी माँ, मेरी ये विश पूरी कर दीजिए। मैं अगले 3 दिन तक आपकी दुर्गा चालीसा का 11 पाठ करूँगी, 21 पाठ करूँगी। इस तरीके से आप विश मांगिए एंड माता को पहले विश बोलकर then Durga Chalisa पढ़ना स्टार्ट कीजिए। मुझे पूरा यकीन है आपकी विश ज़रूर पूरी होगी। इसी आशा और ब्लेसिंग्स के साथ मैं मधु करती हूँ आज की वीडियो से साइन ऑफ। मिलते हैं हम अगले वीडियो में। Bye, take care, happy Navratri.